नमस्कार दोस्तों, 8 जून 2022 के daily The Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। कौन-कौन से आर्टिकल्स डिस्कस करूंगा? वैसे तो टोटल 7 आर्टिकल्स छपते हैं नॉर्मल कर हर डे The Hindu में। यहाँ पे मैं 5 आर्टिकल्स जो डिस्कस करने वाला हूँ, एक कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को है। रिसेंटली ही सुप्रीम कोर्ट ने कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट क्राइम को एक कॉग्निजेबल ऑफेंस बना दिया है। कॉग्निजेबल ऑफेंस मतलब बेल नहीं होगी, तुरंत इन्वेस्टिगेशन शुरू हो सकती है, बिना जुडिशियल मजिस्ट्रेट के ऑर्डर पे यहाँ पे अरेस्ट किया जा सकता है और इन्वेस्टिगेशन शुरू हो सकती है। तो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को एक कॉग्निजेबल ऑफेंस बनाना सही क्यों नहीं है, इसके बारे में प्रशांत रेड्डी टी और योगेश पाई साहब ने अपने व्यू पॉइंट दिए हैं, इसको देखेंगे। चाइना के ऑक्यूपेशन को यहाँ पे डिकोड किया अनवर सदात साहब ने, कैसे चाइना का जो ऑक्यूपेशन है पैंगोंग सो के अंदर जो ब्रिज बिल्डिंग है ये इंटरनेशनल लॉ को वायलेट करता है, इन सब चीज़ों के बारे में कुछ बातें बताई गई हैं, इसको हम लोग यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। फिर तेलंगाना के अंदर कास्ट इंजीनियरिंग, तेलंगाना में वैसे अभी इलेक्शन एक साल के बाद है, बट अलग-अलग कास्ट के लोगों को अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज किस प्रकार से अपनी तरफ खींच रही हैं, इसके बारे में एक आर्टिकल है। तेलंगाना की पॉलिटिक्स को हल्फा फुल्फा समझने में आपको मदद करेगा, इसको देखेंगे। फिर चांसलर, भाई चांसलर कौन होना चाहिए, किसका चांसलर? तो भाई आपका यूनिवर्सिटीज़ का चांसलर वैसे तो गवर्नर को बनाया गया है, बट तमिलनाडु और वेस्ट बंगाल ये दो जैसी जगहें हैं जहां पे जो चीफ मिनिस्टर्स हैं वो चांसलर्स को अपॉइंट करने की ताकत अपने पास ले रहे हैं, गवर्नर को नहीं दे रहे हैं। तो इसको समझने की कोशिश करेंगे। और बोरिस Johnson ने अभी के लिए नो कॉन्फिडेंस वोट सर्वाइव कर लिया, इनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस वोट इनकी कंजर्वेटिव पार्टी के लगभग 59% मेंबर्स ने इनका सपोर्ट किया है, बट कहीं ना कहीं ओवरऑल इनके लिए सपोर्ट गिर रहा है। और पहले के एग्जाम्पल्स देखें तो लंबे समय तक यहाँ पे बोरिस Johnson ताकत में नहीं रह पाएंगे। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है इसको देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीज़ों का लिंक दिया हुआ है। हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करिएगा इस लेक्चर के एंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए। चलिए अपने पहले आर्टिकल पे आ जाते हैं, crime and copyright infringement. Making copyright infringement और cognizable offence will pave the way for police to impinge on civil liberties. ये बड़ा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का टॉपिक है, एनालिटिकली भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अभी recently supreme court of India ने एक फार रीचिंग जजमेंट पास किया है और इसमें कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के मुद्दे के ऊपर बातचीत की गई है। Copyright of nine copyright act of 1957 के अंदर अगर आपके ऊपर इल्जाम लगाया जाता है आपको 3 साल तक की सजा हो सकती है। और अब इसको एक कॉग्निजेबल ऑफेंस बना दिया गया है under code of criminal procedure 1973। ये जो Knit Pro International versus the state of NCT judgment जो आया है, इसमें रीजनिंग प्रॉपर तरीके से नहीं दी गई है, बट कंक्लूजन क्लियर है। और कंक्लूजन क्या है सुप्रीम कोर्ट का कि सीआरपीसी के अंदर कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को एक कॉग्निजेबल ऑफेंस माना जाएगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला Knit Pro International versus the state of NCT judgment के अंदर। मतलब कि अब कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट का अगर क्राइम होता है तो बिना जुडिशियल मजिस्ट्रेट के अरेस्ट हो सकता है और इन्वेस्टिगेशन को यहां पे शुरू किया जा सकता है।
ओके, अगर कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस बोला जाता तो उस केस में क्या होता? उस केस में पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू कर सकती थी जुडिशियल मजिस्ट्रेट की परमिशन के बाद। जुडिशियल मजिस्ट्रेट उस ऑफेंस के बारे में बातचीत करते, एक दो लोगों को अपने सामने बोलने का मौका देते और उसके हिसाब से पुलिस को डायरेक्शन दिए जाते। लेकिन अब पुलिस को किसी भी प्रकार के जुडिशियल मजिस्ट्रेट की डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, पुलिस यहाँ पे सीधे इन्वेस्टिगेशन शुरू कर सकती है। तो अब जो कॉपीराइट ओनर्स हैं, जो सॉफ्टवेयर म्यूजिक इंडस्ट्रीज में गानों के, फिल्मों के ओनर हैं, वो ओवरऑल छोटे मोटे प्लेयर्स जो कि उन्हीं गानों फिल्मों को जीत के थोड़ा बहुत पैसा कमा सकते हैं, उनसे लाइसेंस फीस ज़्यादा वसूल पाएंगे और ओवरऑल बिना जुडिशियल ऑथराइजेशन के उनके अगेंस्ट पुलिस इन्वेस्टिगेशन चालू करवा पाएंगे। मतलब अब कॉपीराइट ओनर्स के पास एक एक्स्ट्रा पावर यहाँ पे दे दी गई। देखिए, वैसे तो मैं आपको बताऊं, कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट आज की डेट में बहुत बड़ा इशू है। कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट से इंडियन इकोनॉमी को बहुत तगड़ा नुकसान होता है, ठीक है ना। हमारे देश में जो मूवीज़ वगैरह, गाने वगैरह रिलीज़ होते हैं, वो ऑटोमेटिकली बाकी कंट्रीज़ में चले जाते हैं, अरब कंट्रीज़ में, पाकिस्तान में देखे जाते हैं और बिना किसी कॉपीराइट के देखे जाते हैं। मतलब उनकी इकोनॉमी से हम एक पैसा नहीं कमा पाते। क्यों? कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के चलते। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के लॉ को स्ट्रॉन्ग कर रहा है ताकि अगर कोई भी कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट करे तो उसके खिलाफ कड़ा लीगल एक्शन लिया जा सके। लेकिन at the same point of time ये कड़ा लीगल एक्शन जो कॉपीराइट ओनर्स हैं, म्यूजिक और सॉफ्टवेयर के ओनर्स हैं, उनको एक अलग राइट दे देगा भाई यहाँ पे सजा देने का। मतलब छोटे मोटे प्लेयर्स को यहाँ पे नॉन बेलेबल ऑफेंस के अंदर फंसा के जेल में डाला जा सकता है, उनके खिलाफ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन शुरू करवाए जा सकते हैं on the basis of copyright infringement. ठीक है भाई। अच्छा, कॉपीराइट एक्ट ट्रेडमार्क लॉ की तरह नहीं है। ट्रेडमार्क लॉ तब लागू होगा जब आप ट्रेडमार्क को रजिस्टर करते हो, लेकिन कॉपीराइट एक्ट के अंदर आपके कॉपीराइट कंटेंट को रजिस्टर करने की जरूरत नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल टी सीरीज ने कोई एक गाना बनाया, तो जैसे टी सीरीज ने गाना बनाया और वो गाना रिलीज हो गया, यहाँ पे वो जो पर्टिकुलर गाना है वो टी सीरीज का कॉपीराइट है। अब उस गाने को कोई और कहीं नहीं दिखा सकता। अगर आप यूट्यूब में या किसी भी और पब्लिक वीडियो प्लेटफॉर्म में टी सीरीज के गाने का एक छोटा सा क्लिप भी डाल दोगे ना, तो आपके खिलाफ कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट का नोटिस आ जाएगा। प्लस भाई कॉपीराइट ये जो एक्ट है ना आपका, इसमें और भी बहुत सी प्रॉब्लम्स है। जैसे कि अगर आप देखो तो सेक्शन 52 ऑफ द कॉपीराइट एक्ट के अंदर अगर आप जाते हो तो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को लेके कुछ लिमिटेशंस दे रखे हैं, कुछ एक्सेप्शंस दे रखे हैं। तो अगर किसी कॉपीराइट प्रोडक्शन को मान लीजिए कहीं इस्तेमाल किया जाता है तो क्या उसको इस्तेमाल किया जा सकता था? क्या वो डिजाइन एक्ट ऑफ 2000 के अंदर तो नहीं आ जाएगा? बहुत सारे कॉपीराइट प्रोडक्शन को डिजाइन एक्ट 2000 अंदर के अंदर भी, डिजाइन एक्ट 2000 के अंदर भी कंसीडर किया जाता है। और बहुत सारे केसेस में अगर कुछ समय बीत गया तो फिर आप कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट का वायलेशन नहीं लगा सकते। किस प्रकार से किसी पर्टिकुलर कंटेंट को आप इस्तेमाल करोगे तो वो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट माना जाएगा, ये अपने आप में एक बहुत ट्रिकी टॉपिक्स हैं। It is a vexation question of law.
बड़े बड़े वकील, बड़े बड़े जज परेशान हो गए हैं ओवरऑल कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट एक्चुअली में हुआ है या नहीं हुआ है इसको पता करने में। मोस्ट एक्सपीरियंस्ड ऑफ लॉयर, जजेस और एकेडमिक्स अक्सर कर केसों में उलझ जाते हैं जो कॉपीराइट एक्ट को इन्वॉल्व करते हैं। तो ऐसे केसेस में क्या आप ये भरोसा कर सकते हैं कि एक पुलिस सब इंस्पेक्टर, जितनी इनको ट्रेनिंग दी जाती है, जितनी फंडिंग दी जाती है पुलिस डिपार्टमेंट को, वो इतना कॉम्पिटेंट होगा कि कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के लॉ को प्रॉपर तरीके से समझ पाए? ये चीज़ अपने आप में बहुत बड़ी है। तो बेसिकली कॉपीराइट इन, देखिए यहाँ पे अलग अलग लॉजिक के थ्रू ऑथर क्या करने की कोशिश कर रहा है। ऑथर यही बताने की कोशिश कर रहा है कि जो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को कॉग्निजेबल ऑफेंस आपने बताया बनाया है ये गलत है। आपको कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट हुआ नहीं हुआ इसके लिए कॉपीराइट एक्ट का जो इन्फरमेंट है, उसके बाद कोर्ट में जो बहस है, ये बड़े बड़े वकील और जजेस इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एक सब इंस्पेक्टर ग्राउंड लेवल पे कॉग्निजेबल ऑफेंस के बिहाफ केस की इन्वेस्टिगेशन करेगा तो बिल्कुल प्रॉपर करेगा, सही करेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और अगर देखा जाए तो ब्रिटिशर्स ने इंपीरियल कॉपीराइट एक्ट 1911 इंडिया में अप्लाई किया था। कब अप्लाई किया था? 1914 में। उसके बाद से अगर आप देखो तो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को लेके you know अक्सर कर केसेस लड़े जाते रहे हैं। 1957 में कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को लेके हमारे देश में एक साल की सजा दी गई। ओके, उसके बाद उस सजा को तीन साल तक आगे बढ़ाया गया पार्लियामेंट के द्वारा। अभी के एक्ट में तीन साल तक की सजा है। अब यहाँ पे कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के बारे में बात की जाए तो कुछ इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स भी हैं, जैसे कि trade related aspects of intellectual property rights, TRIPS agreement. यहाँ पे भी कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को क्रिमिनलाइज करने की बात की जाती है, बट प्रॉब्लम ये कि कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को यहाँ पे प्रॉपर तरीके से डिफाइन नहीं किया गया है। ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के इन्फोर्स, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के इन्फोर्समेंट की बात की गई है, but what is basically copyright infringement इसको डिफाइन नहीं किया गया। फिर यहाँ पे दो टर्म्स आ जाते हैं, एक आता है कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट, एक आता है कॉपीराइट पायरेसी। अब ये क्या चीज है? कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट एक जनरल टाइप का शब्द है कि हाँ भाई किसी का कॉपीराइट कंटेंट है, आपने गलत तरीके से इस्तेमाल किया तो इन्फ्रिंजमेंट हो गया। और एक होती है कॉपीराइट पायरेसी, जिसको आप समझ सकते हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक फिल्म बनाई गई, अब उस फिल्म की सीडी की डुप्लीकेट कॉपी मार्केट में बिक रही है। आप देखा होगा छोटे में हम लोग इस प्रकार की डुप्लीकेट कॉपीज लाके मूवी वगैरह देखा करते थे, ठीक है, तो इसको आप बोलते हो पायरेसी। तो अब कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट क्या है, कॉपीराइट पायरेसी क्या है, इसमें भी अपने आप में फर्क है। कई केसेस में कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को सही नहीं माना गया है, कॉपीराइट पायरेसी को सही माना गया है। कभी कभी क्या होता है कि दो बुक्स में, अब दो बुक्स में एक किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लेके सिमिलर कंटेंट लिखा हुआ है, तो एक बुक बोलेगी नहीं भाई ये कंटेंट मेरा है, दूसरी बुक बोलेगी नहीं भाई ये कंटेंट मेरा है, तो इसको क्या बोला जाएगा, कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट नहीं, इसको कॉपीराइट पायरेसी बोला जाएगा। सिमिलरली ऑनलाइन वेबसाइट्स में आप देखोगे तो किसी वेबसाइट ने कोई आर्टिकल पब्लिश किया, मान लो लैबनॉल डॉट ओ आर जी करके एक टेक वेबसाइट है जो कि इंडिया के एक बहुत बड़े टेक ब्लॉगर अमित अग्रवाल चलाते हैं। अब उनकी किसी पर्टिकुलर आर्टिकल के कुछ शब्दों को उठा के कोई दूसरी टेक वेबसाइट अपने पे पेस्ट कर देती है, तो इसको आप कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट बोलोगे या पायरेसी बोलोगे, तो कॉपीराइट पायरेसी बोलोगे।
तो कुल मिला के कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट अलग चीज़ हो गई, कॉपीराइट पायरेसी अलग चीज़ हो गई। अब ओवरऑल इन दोनों ही चीज़ें को अलग तरीके से समझने के लिए एक प्रॉपर लीगल माइंड चाहिए। तो यहाँ पे कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट को आप एक कॉग्निजेबल ऑफेंस बना के पुलिस को ताकत दे दो इन्वेस्टिगेशन की, ये सही अप्रोच नहीं है आगे बढ़ने की, ऐसा बताया जा रहा है। फिर इंडियन कॉपीराइट एक्ट में दो प्रकार के कॉपीराइट वायलेशंस बता रखे हैं, एक कॉमर्शियल एक नॉन कॉमर्शियल। तो नॉन कॉमर्शियल में सजा ज़्यादा है, कॉमर्शियल में सजा थोड़ी कम है। प्लस कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के जो क्राइम्स होते हैं और जो इसकी रिपोर्टिंग होती है वो बड़ी ट्रिकी है। जैसे फॉर एग्जांपल राकेश ओम प्रकाश मेहरा का आपने नाम सुना होगा, रंग दे बसंती नाम की उन्होंने एक वीडियो बन, मूवी बनाई थी, आमिर खान की, बड़ी फेमस हुई थी, आपको याद होगा। अब इस पर्टिकुलर मूवी को बनाने के चक्कर में राकेश ओम प्रकाश मेहरा को कुछ दिनों तक जेल में रहना पड़ा। नवंबर 2021 में इनको छोड़ा गया जुडिशियल मजिस्ट्रेट के द्वारा। इनके ऊपर इल्जाम क्या था? तो राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने जो स्क्रिप्ट बनाई थी रंग दे बसंती की, ये स्क्रिप्ट किसी और दूसरे स्क्रिप्ट राइटर ने बोला कि मेरी है, मेरी स्क्रिप्ट को इस पर्टिकुलर फिल्म में गलत तरीके से राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने इस्तेमाल कर लिया, ऐसा उसका स्क्रिप्ट राइटर का बोलना था। तो अक्सर कर बॉलीवुड में जो भी फिल्म हिट हो जाती है, कोई ना कोई स्क्रिप्ट राइटर आके बोल देता है कि मेरी स्क्रिप्ट चुरा ली, तो उस केस में फिर कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के लॉज आ जाते हैं। तो ऐसे केसेस में जब भी कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट की बात हो रही है, आपको प्रॉपर एक modus operandi, standard operating procedure यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा कि कौन से प्रकार की कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट अप्रोच में हम कौन से प्रकार के जुरिस्डिक्शन और एसओपी को फॉलो करेंगे, ना कि सिर्फ एक सेट ऑफ लॉ आप लगा दो कि हाँ भाई कॉग्निजेबल ऑफेंस है, पुलिस वाला इंक्वायरी करेगा। क्योंकि अब की हम जानते हैं कि पुलिस वाले इतने ट्रेंड नहीं है कि वो इस प्रकार के क्राइम्स में इंक्वायरी कर सके। ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं, decoding China's occupation. China Pangong Tso पे एक ब्रिज बना रहा है और इंडिया साफ साफ बोल चुका है कि जो ब्रिज पैंगोंग सो पे बन रहा है ये हमारी इंटरनेशनल बाउंड्री के अंदर है, मतलब ये इंडिया के अंदर आता है इलाका, बट चाइना वहां पे एक ब्रिज बना रहा है। चाइना का क्या बोलना है कि हम तो पीसफुली ब्रिज बना रहे हैं, कोई लड़ाई हम यहाँ पे कर नहीं रहे हैं, ठीक है, ओवरऑल हम ओवरऑल इस इलाके में पीस लाने के लिए इस ब्रिज को बना रहे हैं। अब देखिए चाइना की अगर बात की जाए, इंडिया ऑलरेडी चाइना के रिस्पेक्ट में 1962 में कुछ डिप्लोमेटिक मिसकैलकुलेशंस कर चुका है। डिफेंस प्रिपेयर्डनेस में इनएडिक्वेसी, इसकी वजह से हम पीछे हट गए थे। अभी के लिए हमारी डिफेंस प्रिपेयर्डनेस में कोई इनएडिक्वेसी नहीं है, बट इकोनॉमिक फैक्टर में हम इतने ज़्यादा पिछड़े हो चुके हैं चाइना से कि चाइना इस बात का फ़ायदा उठा के जो हमारे पॉइंट ऑफ कंटेंशन से उनके ऊपर ध्यान नहीं दे रहा, अपने हिसाब से एक्टिविटी कर रहा है, जहां मन कर रहा है ब्रिज बना रहा है, जहां मन कर रहा है रोड बना रहा है। 1957 में भी चाइना ने अनाउंस किया था कि जिनजियांग और तिब्बत को जोड़ने के लिए अक्साई चीन से हमने एक सड़क बना ली। अगर आप देखिए तो ये जो इंडिया का नक्शा ऐसे गया हुआ है इस तरफ पे, इधर आपका जिनजियांग है, नीचे तिब्बत है, उसके बीच से एक ऐसी रोड बना दी। लेकिन ये जो अक्साई चीन का इलाका था ये इंडिया का था। अब इस अक्साई चीन के इलाके पे चाइना ऊपर कब्जा करके बैठ गया और अपने कब्जे को और कंसोलिडेट कर रहा है। ओके, ये पर्टिकुलर इलाका अक्साई चीन के आसपास का और जो आज भी पेंगोंग सो में जहां पे ब्रिज बन रहा है 1958 से चाइनीज कंट्रोल में है। 1962 में भी यहाँ पे लड़ाई हुई थी, 2017 में भी यहाँ पे लड़ाई हुई थी, 2020 में भी यहाँ पे एक छोटी मोटी लड़ाई हुई। मतलब चाइना एक ऐसी कंट्री है जो general rules of international law को फॉलो नहीं करता है। किस प्रकार से फॉलो नहीं करता है इसको हम लोग थोड़ा बहुत यहाँ पे समझेंगे।
जिस मिलिट्री स्ट्रैटेजी और बेलिजरेंट एक्शन के थ्रू पैंगोंग सो के आसपास की टेरिटरी को चाइना कब्जाने की कोशिश कर रहा है, ये ओवरऑल आप लीगल अप्रोच नहीं कह सकते, प्रॉपर अप्रोच नहीं कर सकते, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ में म्यूचुअल रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बट टेरिटरी के केस में म्यूचुअल रिस्पेक्ट क्या होती है चाइना नहीं जानता है। अब इस बात के रिस्पेक्ट में कुछ और केसेस को देखते हैं। परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो कि हेग में बैठता है, उसने आइलैंड ऑफ पाल्मस केस में क्या बोला था? That continuous and peaceful display of territorial sovereignty, peaceful in relation to other states, is good as a title. The title based on contiguity has no standing in international law. देखिए क्या है कि ये जो पैंगोंग सो के आसपास का इलाका है जहां पे ब्रिज बना रहा है चाइना, चाइना बोल रहा है हम पीसफुली ब्रिज बना रहे हैं। ये जो पीसफुल वाला शब्द है ये इस परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अवार्ड के हिसाब से चाइना यहाँ पे बोल रहा है। परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अवार्ड ने क्या बोला था कि भाई peaceful display of territorial sovereignty होनी चाहिए। तो यहाँ पे चाइना क्या बोल रहा है कि हम पैंगोंग सो के ऊपर जो ऊपर ब्रिज बना रहे हैं तो हम तो पीसफुल तरीके से बना रहे हैं, बट ये मतलब नहीं है। ये जो पर्टिकुलर इलाका है जहां पे पैंगोंग सो के ऊपर चाइना ब्रिज बना रहा है, ये इलाका इंडिया द्वारा क्लेम्ड है, और जब ये इलाका इंडिया द्वारा क्लेम्ड है तो पीसफुलनेस तब डिस्प्ले होगी जब आप यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई कंस्ट्रक्शन ना करें। चाइना जो कंस्ट्रक्शन कर रहा है, इंडिया ने इसके प्रति हामी नहीं भरी है। ऑलरेडी लंबे समय से बातें चल रही हैं मिलिट्री रीजनल कमांडर्स के लेवल पे, लेकिन चीज़ें सॉर्ट ऑफ नहीं हो रही। बहुत सारे इलाके हैं ऐसे हैं जहां पे अभी भी डिसएंगेजमेंट नहीं हुआ है। तो ऑब्वियस ही बात है, इंडिया ने यहाँ पे कोई एक्शन नहीं किया, मतलब इंडिया ने यहाँ पे कोई जंग नहीं छेड़ी, लेकिन at the same point of time India China के आइडियाज के साथ अगर रूबरू नहीं हो रहा है, चाइना के इस पर्टिकुलर कंडक्ट को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो ऐसे समय पे म्यूचुअल ऑब्लिगेशन के चलते और म्यूचुअल इंटरेस्ट के चलते चाइना को यह कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहिए था। लेकिन ओवरऑल चाइना इस इंटरनेशनल अप्रोच को फॉलो नहीं करता है। देखिए, अगर कंटेम्प्रेरी इंटरनेशनल लॉ में टेरिटोरियल क्वेश्चंस के रिस्पेक्ट में अगर बेस्ट प्रोविजंस देखे जाएं तो वो है article 2 clause 3 and article 2 clause 4 of the United Nations Charter. Article 2 clause 4 क्या बोलता है कि जितने भी मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशंस के, they will refrain in their relations with one another from the threat or use of force against the territorial integrity और political independence of any state. मतलब आप ऐसा कोई भी एक्शन नहीं करोगे कि आप किसी और देश की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के ऊपर अटैक कर रहे हो। और चाइना पैंगोंग सो के ऊपर ये जो ब्रिज बना के यही करने की कोशिश कर रहा है। पीसफुल मीन से डिस्प्यूट सॉल्व करिए, वो भी चाइना नहीं कर रहा है। चाइना की अप्रोच सिंपल है कि देखिए अब इंडिया की आर्मी बहुत हद तक प्रिपेयर्ड है, तो और इलाकों के अंदर इंक्रोचमेंट करना मुश्किल होगा, तो जितने इलाके कब्जा रखे हैं वहां पे किसी के मत सुनो, घुस के उनको और बुरी तरीके से कब्जा लो, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह बना दो, और ये चाइना ग्राउंड लेवल पे प्रॉपर तरीके से कर रहा है। और ऐसा नहीं है कि ये जो चाइना मोडस ऑपरेंडी यहाँ पे अपना रहा है इसको पहले किसी कंट्री ने अपनाया नहीं है।
एक legal consequences on the construction of a wall in occupied Palestinian territory. इस पर्टिकुलर कोर्स में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने ये इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर बात की थी कि जब आप एक टेरिटरी को फोर्स से कब्जाते हो तो उसमें क्या है, क्या सही है, क्या सही है और क्या गलत है। आर्टिकल 2 क्लॉज 4 के अंदर ये जो ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरी के अंदर दीवार बनाने वाला काम किया था इसराइल ने, इसको इंटरनेशनली इलीगल बोला था किसने? International court of justice. Obviously बात है, इंडिया अगर इस पैंगोंग सो वाले इशू को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में खींच के लेके जाता है तो वहां पे चाइना के इस एक्ट को भी इलीगल बोला जाएगा, बट इंडिया ऐसा करेगा नहीं, क्योंकि इंडिया जानता है कि इस प्रकार के स्टेप से ज़्यादा कुछ ग्राउंड लेवल पे होने वाला है नहीं। तो जब इस प्रकार की कोई चीज़ होती है, जैसे कि पैलेस्टीनियन टेरिटरी में जाके दीवार बना देना, पैंगोंग सो के ऊपर ब्रिज बना देना, इस पर्टिकुलर आप कह लो ये एक्टिविटीज़ को acquisition of territory by force यहां पे कहा जा सकता है। Basically this action is amounting to acquisition of territory by force. फिर भाई एक और ऐसा ही केस था आईसीजे का, certain activities carried out by Nicaragua in border areas. तो निकारागुआ ने कोस्टा रिका के इलाके में ट्रूप्स डिप्लॉय कर दिए। निकारागुआ ने बोला कि ये इलाका तो हमारा है, जबकि एक्चुअली में वो कोस्टा रिका की सरकार के अंदर कंट्रोल में था। तो निकारागुआ की इन एक्टिविटीज को अनलॉफुल कहा गया। उसी प्रकार से ये जो यहाँ पे पर्टिकुलर ब्रिज बनाया जा रहा है पैंगोंग सो पे, चाइना बोलता है कि भाई हम तो पीसफुली बना रहे हैं, ना किसी ह्यूमन लाइफ को नुकसान हुआ है, ना किसी प्रॉपर्टी को नुकसान हुआ है, लेकिन at the same point of time आप इंडियन परसेप्शन वाली लाइन के अंदर ब्रिज बना रहे हो। इंडिया इस समय पे आपके पलट के वॉर नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सही कर रहे हो, आप गलती कर रहे हो। This is amounting to annexation of a foreign territorial jurisdiction. Basically India के टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन को यहाँ पे जबरदस्ती अपने अंदर मिलाने की कोशिश कर रहा है चाइना इस पर्टिकुलर ब्रिज को बना के। इंटरनेशनल ज्यूरिस्प्रूडेंस और इंटरनेशनल लॉ में यूएन चार्टर के आर्टिकल 2 क्लॉज 3 और आर्टिकल 2 क्लॉज 4 को अगर डेसिफर किया जाए तो ये चीज मिल के आएगी। और अगर international court of judgement, international court of justice के जजमेंटों को देखा जाए, बट चाइना रुक नहीं रहा और इंडिया ओपनली यहाँ पे कोई एक्शन ले नहीं सकता, तो जो चाइना कर रहा है वो यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे होता जा रहा है। अगले आर्टिकल चलते हैं, caste engineering in Telangana. Telangana में एक साल बाद होने वाले हैं इलेक्शन, और इन इलेक्शन को लेके अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज बिल्कुल ही खतरनाक मूड में आ गई। अब मूड में आके वो क्या-क्या कर रही हैं समझते हैं तेलंगाना की पॉलिटिक्स कैसे काम कर। जब तेलंगाना बना तब आंध्र प्रदेश वर्सेस तेलंगाना वाला मुद्दा बिल्कुल जिंदा था। तो 2014 में जो तेलंगाना राष्ट्र समिति की सरकार थी वो इलेक्शन जीत गई। फिर ऐसा लगा कि भाई 2018-2019 के जो असेंबली इलेक्शंस है इसमें ओवरऑल ये आंध्र वर्सेस तेलंगाना वाला मुद्दा शांत बैठ गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चंद्रबाबू नायडू की तेलुगु देशम पार्टी ने कांग्रेस से हाथ मिला लिए। कांग्रेस की सरकार थी पहले आंध्र प्रदेश में, तो फिर से तेलंगाना वर्सेस आंध्र प्रदेश वाला मुद्दा जीवित हो गया, तेलंगाना राष्ट्र समिति फिर से इलेक्शन जीत गई। अब इलेक्शन होने वाले हैं 2023 के एंड में।
2023 के एंड में जब अब इलेक्शन होंगे तब क्या ये तेलंगाना वर्सेस आंध्र प्रदेश वाला मुद्दा जिंदा रहेगा? देखिए उसकी इंपॉर्टेंस कम हो चुकी होगी और कास्ट पॉलिटिक्स की इंपॉर्टेंस बहुत हद तक ज़्यादा हो चुकी होगी। और चाहे एससी कास्ट हो, चाहे ओबीसी कास्ट हो, चाहे अपर कास्ट हो, सबके वोटों को अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज अपने अपने तरीके से अपने अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रही हैं। जैसे कि बीजेपी की बात की जाए तो बीजेपी ओबीसी कम्युनिटी के अंदर मुनुरू कापू कम्युनिटी के वोटों को खींचना चाह रही है, मुदी राजूस के वोटों को खींचना चाह रही है, जो कि कुछ ओबीसी गॉड्स और यादव ये तेलंगाना राष्ट्र समिति की तरफ जाते नजर आ रहे हैं। इसी रिस्पेक्ट में देखो तो मुनुरू कापू कम्युनिटी के एक इंडिविजुअल है के लक्ष्मण, इनको अभी राज्यसभा का एमपी बनाया गया है बीजेपी के द्वारा थ्रू अ उत्तर प्रदेश सीट। तो इसका क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि ओवरऑल मुनुरू कापू कम्युनिटी के लोगों को रिप्रेजेंटेशन दे के पार्लियामेंट में बीजेपी यहाँ पे इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के वोट बैंक को खींचने की कोशिश कर रही है। और ऐसा नहीं है कि बीजेपी अकेले यहाँ पे ये कर रहा है, और भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो अपनी अपनी तरफ से अपने मतलब अलग-अलग जगह पे वोटों को खींच रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो रेड्डी कम्युनिटी की बात की जाए, अभी के लिए जो तेलंगाना के कांग्रेस चीफ है ए रेवंत रेड्डी, इनका क्या बोलना है कि भाई रेड्डी कम्युनिटी वेलमा कम्युनिटी से अच्छी है और ये जो रेड्डी कम्युनिटी है ये कांग्रेस को वोट देगी, जबकि एक्चुअली में रेड्डी कम्युनिटी अभी के लिए टीआरएस और बीजेपी के बीच में बटी हुई है। तो कांग्रेस यहाँ पे रेड्डी कम्युनिटी का वोट अपनी तरफ खींचना चाह रहा है। कांग्रेस को पहले शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी से सपोर्ट मिला था, कुछ कास्ट से उनका वोट अपनी तरफ खींचना चाह रहा है। फिर यहाँ पे एक आईपीएस टर्न पॉलिटिशियंस है आर एस प्रवीण कुमार, ये दलित एम्पावरमेंट की बात करते हैं और बहुजन समाजवादी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तेलंगाना के अंदर। तो कुल मिला के आप यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहे हो, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी, चाहे वो अपर कास्ट हो, चाहे वो मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस हो, चाहे अदर बैकवर्ड क्लासेस हो, इसके अंदर के जो सब सेक्शंस हैं इनके वोटों को अपनी तरफ खींच रही है अलग अलग तरीके से। तो कुछ लोग ग्राउंड लेवल पे मिनिस्टर की सीट देने का प्रॉमिस कर रहे हैं, कुछ लोग राज्यसभा में यहाँ पे नॉमिनेट करवा रहे हैं मेंबर्स को। यहाँ पे मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस कम्युनिटी भी बहुत एक मेजर रोल प्ले करने वाला है। ऐसा बताया जाता है कि मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस कम्युनिटीज के लोग अक्सर कर कांग्रेस को वोट देते हैं, लेकिन इनके वोट को भी बीजेपी और टीआरएस खींचने की कोशिश कर रही है। मुस्लिम्स की बात की जाए तो ये भी एक बड़ा तबका है। अभी तक मुस्लिम्स टीआरएस को वोट दे रहे थे, तेलंगाना राष्ट्र समिति को, इस बार किसको वोट देंगे ये देखना बाकी है। क्रिश्चियंस की बात की जाए तो क्रिश्चियंस कांग्रेस को वोट दे रहे थे, इस बार किसको वोट देंगे ये देखना बाकी है। तो बेसिकली तेलंगाना की पॉलिटिक्स भी कास्ट के आधार पर बहुत हद तक बटी हुई। जो लोग बोलते हैं ना कि यार पॉलिटी तो कास्ट के आधार पर केवल उत्तर प्रदेश और बिहार जैसे स्टेटों में ही कास्ट के आधार पर पॉलिटिक्स होती नहीं, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अंदर भी कास्ट बहुत ज़्यादा मैटर करती है। आगे बात करते हैं the chancellor conundrum on West Bengal decision to make CM as chancellor.
भाई देखिए, वेस्ट बंगाल की सरकार ने रिसेंटली डिसाइड किया, और मैं बोलूंगा बड़ा डिसीजन है ये, कि भाई chancellor of the state run universities governor नहीं होगा, चीफ मिनिस्टर होगा। अब हो गया काम भैया यहाँ पे। Governor Jagdeep Dhankhar of West Bengal और chief minister Mamata Banerjee of West Bengal, इनके बीच में बनती है नहीं। गवर्नर को अक्सर कर स्टेट का एजेंट माना जाता है और गवर्नर यहाँ पे चीफ मिनिस्टर को प्रॉपर तरीके से काम नहीं करना चाहता है, देता है। तो चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने ऑर्डर निकाल दिया कि भैया जितनी भी स्टेट रन यूनिवर्सिटीज है उनका चांसलर गवर्नर नहीं होगा, हम होंगे, मतलब चीफ मिनिस्टर होगा। अब हो गया कांड यहाँ पे। वैसे भी जगदीप धनखड़ सर ये बोल रहे थे कि यार मैं चांसलर हूँ लेकिन यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर का अपॉइंटमेंट मेरी परमिशन के बिना होगा, अपने हिसाब से यहाँ पे अपॉइंटमेंट कर दिया जा रहा है, ऐसे कैसे काम चलेगा। प्लस तमिलनाडु ने भी बिल्स ऐसे पास किए हैं जिसके बेसिस पे सरकार को ताकत होगी चांसलर अपॉइंट करने की, ना कि गवर्नर चांसलर होगा। समझिए, वेस्ट बंगाल के अंदर यूनिवर्सिटीज का चांसलर गवर्नर से हटा के खुद चीफ मिनिस्टर बन रहा है, और तमिलनाडु के अंदर भले ही गवर्नर यूनिवर्सिटीज का चांसलर हो लेकिन वाइस चांसलर को अपॉइंट करने की ताकत सरकार अपने पास रख रही, गवर्नर को दे ही नहीं रही है। और केरला में तो एक स्टेप आगे बढ़ गए। केरला के जो गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, वो तो ओपनली चीफ मिनिस्टर को बोल रहे हैं कि भाई तुम मेरे को प्रॉपर तरीके से यूनिवर्सिटी चलाने नहीं दे रहे हो, मैं एज अ चांसलर प्रॉपर तरीके से यूनिवर्सिटी चला पाऊँ ऐसा हो ही नहीं रहा है, यूनिवर्सिटीज की फंक्शनिंग में बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हो रहा है, तो भैया मुझे चांसलर की कुर्सी से हटा दो। वहां पे पहले आरिफ मोहम्मद खान साहब ने अपने हाथ यहाँ पे खड़े कर दिए। तो अब हमको यहाँ पे समझने की कोशिश करेगी कि ये जो governors as in the capacity of जो चांसलर काम करते हैं, क्या ये सही है, क्या इसको ठीक बोला जाएगा? देखिए, गवर्नर को as an agent of centre देखा जाएगा, जबकि सुप्रीम कोर्ट पहले बोल चुका है कि governor is an independent constitutional office, it is not an employment under central government. But उसके बाद भी कहीं ना कहीं गवर्नर के रोल के ऊपर अक्सर कर सवाल उठाया जाता है। और अगर बात भी की जाए तो 1980s में आर एस सरकारिया कमीशन जो बनाया गया था उसने भी ये बोला था कि भाई ये जो गवर्नर्स हैं ये अपने मन के मुताबिक यूनिवर्सिटीज़ के चांसलर अपॉइंट कर रहे हैं, ये भाई ठीक नहीं है, ये सही तरीका नहीं है। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, गवर्नर को चांसलर क्यों बनाया गया था यूनिवर्सिटीज़ में? यूनिवर्सिटी एजुकेशन सिस्टम को रिप्रेजेंट करती हैं और एजुकेशन सिस्टम के अंदर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहे ये सही नहीं है। अगर ये political master, chief minister, council of minister अपने अपने हिसाब से यहाँ पे चांसलर, वाइस चांसलर, यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेशन को देखेंगे तो फिर पॉलिटिशियन वाली बात आ जाएगी, पॉलिटिकल अप्रोच आ जाएगी, फिर एडमिशंस में, पढ़ाई में, फीसों में, सब में पॉलिटिकल अप्रोच आ जाएगी, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आ जाएगी। इसलिए गवर्नर को चांसलर बनाया गया था। लेकिन चूंकि गवर्नर के चांसलर बनने से भी यहाँ पे पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आ रहा है ऐसा बताया जा रहा है, तो उसके चक्कर में बहुत सारे राज्य की सरकारें बोल रही कि नहीं भाई वाइस चांसलर तो हम ही अपॉइंट कर लेंगे, गवर्नर से हमें वो मतलब बात करने की जरूरत ही नहीं है। और ऐसी खबरें कुछ वेस्ट बंगाल से और तमिलनाडु से निकल के आ रही हैं।
तो एट द एंड यहाँ पे देखा जाए तो ऑथर यही कहने की कोशिश कर रहा है कि बेटर यही रहेगा कि जो चांसलर की पोस्ट है ना गवर्नर से ये छीन ही लिया जाए तो बेटर रहेगा। एम एम पुंची कमीशन जो बनाया गया था, इसने 2010 की रिपोर्ट में क्या बोला कि भाई गवर्नर को एक लिमिट से ज्यादा पोजीशन और पावर देने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे ये ये कह रहे हैं कि जो यूनिवर्सिटीज के चांसलर की पावर आप दे रहे हो गवर्नर को, ये आप ना दो तो बेटर है। क्योंकि क्या रहता है कि जो राज्य का एग्जीक्यूटिव है, चीफ मिनिस्टर और उनके मिनिस्टर, वो कहीं ना कहीं यूनिवर्सिटीज में अपॉइंटमेंट करना चाहते हैं। अब ऐसे केसेस में जो गवर्नर है वो अपना एजेंडा अलग चला रहा है, जो राज्य की सरकार है वो अपना एजेंडा अलग चला रही है, तो यहाँ पे clash of functions and power हो जाएगा और ये clash of functions and power desirable नहीं है। तो बेटर ये रहेगा कि गवर्नर को चांसलर आप ना बनाओ। लेकिन at the same point of time इस आर्टिकल में यह भी बोला जा रहा है कि भले ही आप गवर्नर को चांसलर ना बनाओ, लेकिन जो पॉलिटिकल बॉसेज हैं स्टेट के, cabinet of ministers, council of ministers headed by chief minister, इसको भी पूरी ताकत मत दो यूनिवर्सिटी अपॉइंटमेंट्स में। यूनिवर्सिटी अपॉइंटमेंट्स भाई नॉन पॉलिटिकल होने चाहिए। जब तक यूनिवर्सिटी अपॉइंटमेंट्स पॉलिटिकल होंगे तब तक पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहेगा एक यूनिवर्सिटी के काम करने के तरीके में, और ये एजुकेशन की क्वालिटी के लिए अच्छा नहीं है, एजुकेशन की क्वालिटी के लिए। तो अगर एक व्यू पॉइंट यहाँ पे ये दिया जा रहा है कि गवर्नर को चांसलर नहीं बनाना चाहिए, तो at the same point of time एक यूनिवर्सिटी का एडमिनिस्ट्रेशन राज्य के चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हाथ में भी नहीं होना चाहिए। ये दोनों ही चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई, और चलते हैं अपने आखिरी आर्टिकल की तरफ, weekend in victory on Boris Johnson winning no confidence vote. तो बोरिस जॉनसन साहब ने नो कॉन्फिडेंस वोट यहाँ पे सर्वाइव कर लिया है। देखा जाए तो इनकी कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर जो 359 एमपीज थे, 211 ने इनको सपोर्ट किया लगभग 59% में, और 41 पार्टी लॉ मेकर्स इनके अगेंस्ट थे। तो अभी के लिए नो कॉन्फिडेंस मोशन इनके अगेंस्ट पास नहीं होगा। लेकिन अपने आप में अब बोरिस जॉनसन को थोड़ी टेंशन लेने की जरूरत है। क्यों जरूरत है? क्योंकि देखिए लगभग तीन साल पहले ही बोरिस जॉनसन यहाँ पे जीत के आए थे पार्लियामेंट के अंदर एक तगड़ी मेजोरिटी के साथ, और ऐसा कुछ हुआ है पिछले तीन सालों में कि जो पॉपुलैरिटी है बोरिस जॉनसन की बहुत गिर गई है। उसकी एक मेजर वजह यह रही थी कि जब पेंडेमिक का लॉकडाउन लगा था तब डाउनिंग स्ट्रीट के अपने घर में सोशल गैदरिंग्स कर रहे थे बोरिस जॉनसन। अब ब्रिटेन जैसी डेवलप्ड कंट्रीज में एक तरफ लोगों को आपने लॉकडाउन में बंद कर रखा है और दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर अपने मिनिस्टरों के साथ मजे कर रहा है, तो ये चीजें इंग्लैंड की पॉलिटी में नहीं चल पाएंगी, ठीक है ना। लोगों के प्रति अकाउंटेबिलिटी है आपकी। फिर अगर आप देखो तो बोरिस जॉनसन से पहले कुर्सी पर बैठी थी थेरेसा मे। थेरेसा मे के अगेंस्ट 2018 में एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया था, लेकिन उनको 63% वोट मिला था, उनकी सरकार नहीं गिरी थी, लेकिन अगले ही छह महीनों में उनकी सरकार गिर गई। और मार्गरेट थैचर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। 1990 में मार्गरेट थैचर भी एक कॉन्फिडेंस वोट जीत गई थी, लेकिन बाद में उन्होंने रिजाइन कर दिया। तो पहले के एक्सपीरियंसेस से यह पता चलता है कि बोरिस जॉनसन लंबे समय तक ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पर नहीं रह पाएंगे। लेकिन यहां पे अब बोरिस जॉनसन को प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं, देखिए बहुत सी प्रॉब्लम्स है बोरिस जॉनसन के सामने। जो उन्होंने पैंडेमिक के समय पे डाउनिंग स्ट्रीट की जो पार्टी की वो तो एक अलग है। इन्फ्लेशन इस समय पे इंग्लैंड के अंदर 40 सालों में सबसे ज्यादा हाई है।
ओके, इकोनॉमिक वोज चल रहे हैं कंट्री के लिए। बोरिस Johnson साहब ब्रेग्जिट के किंग रहे हैं, मतलब ब्रेग्जिट हार्डलाइन अप्रोच रही कि ब्रेग्जिट से बाहर निकलो, बट चूंकि ये ब्रेग्जिट से बाहर निकले तो यूनाइटेड किंगडम का जो ट्रेड है यूरोपियन यूनियन के साथ ये इफेक्ट हो चुका है, तो उसके चलते इकोनॉमी भी कहीं ना कहीं यूके की प्रेशर में आ रही है। और रशिया के इन्वेजन को लेकर बहुत हद तक प्रो वेस्ट रहा है, रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाना, वेपन्स भेजना यूक्रेन, इसमें ब्रिटेन इन्वॉल्व रहा है, तो इससे कहीं ना कहीं ब्रिटेन के ऊपर भी इंपैक्ट आया है, ब्रिटेन में तेल के दाम बढ़े हैं। इस इकोनॉमिक सैंक्शंस को रशिया के ऊपर लगाने की वजह से ब्रिटेन की इकोनॉमी पे भी प्रेशर आया है। तो ये जो सारे के सारे प्रेशर हैं ये ओवरऑल बोरिस Johnson की स्टैंडिंग को कमजोर कर रहे हैं। ऐसा ओपिनियन पोल्स में देखने को मिला है कि कंजर्वेटिव से ज्यादा लेबर पार्टी को लोग अब पसंद कर रहे हैं, तो आगे आने वाले समय में लंबे टाइम तक बोरिस Johnson अपनी कुर्सी पर बैठ पाएंगे इसकी गारंटी देखो है नहीं। और इसके बारे में थोड़ा आइडिया तब लगेगा जब जून 23 को बाई इलेक्शन होंगे वेकफील्ड और टाइवर्टन और हॉनिटन कॉन्स्टिट्यूएंसीज के। इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ऐसा बताया जाता है कि लेबर पार्टी जीत जाएगी। अगर यहाँ पे कंजर्वेटिव पार्टी जीत पाती तो कहीं ना कहीं लगेगा कि हाँ भाई थोड़ा बहुत बोरिस Johnson कमांड में है, और अगर यहाँ पे इन पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में कंजर्वेटिव पार्टी हार जाती है, लेबर जीत जाती है, तो इसको समझा जाएगा कि हाँ भाई बोरिस Johnson की कुर्सी लंबी नहीं बची, कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार गिरेगी और लेबर पार्टी की सरकार आएगी। अब क्या होगा क्या नहीं होगा इसको हम लोग आगे देखेंगे। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों चीज़ों का लिंक दिया हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks को ऑप्शन दबा के हेल्प करें दोस्तों। Have a great day friends, good bye.